तो hello everyone, I hope lockdown में तुम सब लोग ठीक होगे और कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव कर रहे होगे। तो आज की वीडियो है calisthenics के बारे में। calisthenics क्या है, calisthenics को कहाँ से स्टार्ट करें, हम उसे कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले तुम लोग चैनल को SUBSCRIBE कर लो यार, ताकि तुम्हारे आने वाली कोई वीडियो मिस ना हो, और ये वाली वीडियो भी LIKE करो और फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब अगर calisthenics के तुम लोगों को मैं फ़ायदे बताऊं तो मैं जितने बोलूँगा उतने कम है। एक नॉर्मल exercise करने वाला इंसान हर exercise नहीं कर पाएगा, लेकिन एक calisthenics करने वाला इंसान ऑलमोस्ट हर exercise कर सकता है। ज़रा सोचो, अगर तुम्हें कोई नई exercise या कोई नई फिजिकल मूवमेंट सीखने का मन करे और तुम पहले से ही calisthenics जानते हो, तो तुम दूसरे लोगों के मुकाबले उस exercise को जल्दी सीखोगे, क्योंकि calisthenics करते टाइम तुम लोगों ने अपना माइंड muscle कनेक्शन और जो रेंज ऑफ मोशन है वो इतना स्ट्रॉन्ग कर लिया होगा कि मतलब उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं होगा। तो जब तुम calisthenics करते हो, तुम एक टाइम पर मल्टीपल मसल्स यूज़ करते हो, और कोर के लिए तो इतना अच्छा है कि अब मैं तुम लोगों को क्या बताऊं। तो calisthenics करने के लिए भी बहुत सारे रूल्स होते हैं। अब ज़रा सोचो कि तुम calisthenics कर रहे हो, तुम वो एक्सरसाइजेस कर रहे हो जो और लोग नहीं कर पा रहे। तुम लोग फ्रॉग स्टैंड कर सकते हो, एल सिट कर सकते हो, प्लांच लीन कर सकते हो, ह्यूमन फ्लैग कर सकते हो और पता नहीं क्या क्या कर सकते हो। तो अब सवाल ये आता है कि हम ये सारी calisthenics मूवमेंट्स या फिर calisthenics की बाकी एक्सरसाइजेस कैसे सीखें। तो calisthenics की एक्सरसाइजेस सीखने के लिए भी कुछ basic एक्सरसाइजेज होती हैं जिनके लिए हमें अपना शोल्डर, हमें अपना लैट्स और अपने कोर की strength नेक्स्ट लेवल करनी पड़ती है। तो आज की वीडियो में मैं तुम्हें वही एक्सरसाइजेस बताने वाला हूँ जिनसे हम अपनी शोल्डर, लैट्स और कोर की strength बढ़ा सकते हैं। ध्यान रखना, calisthenics हर कोई कर सकता है, सिर्फ वो इंसान नहीं कर पाएगा जिसमें hard work ना हो, क्योंकि इसमें हमें अपने आप को प्रोग्रेसिव रेजिस्टेंस के साथ रखकर चलना पड़ता है। मतलब ये कि तुम्हें हर दिन ये सोचना पड़ेगा कि आज पिछले दिन से कुछ ज़्यादा करना है। अगर ये सोच के करोगे तो बहुत आसान है। तो देखते हैं। शोल्डर ब्लेड एडजस्ट करना है, अपने हाथों को नीचे पुश करना, अपनी स्पाइन में हल्का सा कर्व देना और अपने हिप्स को ऊपर उठा के इसे होल्ड करना है। अपने हाथों से नीचे को पुश लगाना और कोशिश करना कि तुम अपर body अपनी बहुत ज़्यादा टेंशन में रख सको और लोअर body को फील मत करना।
तो अब जैसे हम पुशअप सपोर्ट पोजीशन में कर रहे थे, इस exercise को हम डायरेक्टली उसके बाद कर सकते हैं, जो कि होने वाली है साइड प्लैंक। इसमें भी अपना शोल्डर ब्लेड एडजस्ट करके रखना, उसे हिलाना मत। हमारे मसल्स जो टारगेट होंगे वो होंगे लैट्स और हमारे डेल्ट्स। इसको बहुत ध्यान से परफॉर्म करना गाइस, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट exercise है। तो गाइज़ ये थी कुछ बेसिक एक्सरसाइजेज जिन्हें हम परफेक्ट करके अपनी calisthenics आगे बढ़ा सकते हैं। अब जाओ इन एक्सरसाइजेज को ट्राई करो, नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना कि ये वीडियो तुम्हें कैसा लगा। इस वीडियो को उन लोगों के साथ SHARE करो जो चाहते हैं calisthenics सीखना। भाई के चैनल को SUBSCRIBE करो और ये वाली वीडियो LIKE करो। बहुत जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।